हेलो स्टूडेंट्स, बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हमारा बारहवां लेक्चर होगा। पिछली कक्षा में हमने वाइगोत्स्की का सामाजिक सिद्धांत देखा था। आज हम कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत देखेंगे। इसके पहले हम जीन पियाजे का भी सिद्धांत देख चुके थे, जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। ये सभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण होंगे, यहाँ से आपके सवाल बनेंगे। अब हम बात करें आपकी कोहलबर्ग की, तो कोहलबर्ग जी ने क्या किया है, नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है। ऐसे याद रखिएगा, अगर जीन पियाजे जी की बात आए तो जीन पियाजे ने क्या दिया है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, जो बच्चों के आयु से संबंधित है, जो बच्चों के मानसिक विकास से संबंधित है। यहीं पर आपके वाइगोत्स्की ने सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत दिया। उनका मानना था कि बच्चे का जो भी विकास होता है उसमें समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हमने दोनों में अंतर भी देखा था। आज हम कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत देखेंगे। इसे नैतिक विकास का सिद्धांत क्यों कहा जाता है? क्यों? क्योंकि कोहलबर्ग ने नैतिकता पर अपना सिद्धांत दिया है। वो बच्चों को छोटी-छोटी कहानियां सुनाते थे और उन्हें उनमें नैतिकता का विकास करते थे। इनमें से एक छोटी सी कहानी है जो मैं आपसे बताना चाहूंगी, जो कोहलबर्ग की बहुत फेमस कहानी है। कहा जाता है कि वो बच्चों से अक्सर ये कहानी कहा करते थे। एक कहानी है जिसमें हिंज नाम का एक व्यक्ति था जिसकी पत्नी बहुत ज़्यादा बीमार थी और उसके इलाज के लिए एक दवाई की ज़रूरत थी जिसे रेडियम कहते हैं, जो बहुत महंगी भी होती है। तो हिंज ने क्या किया, जो दवाई बनाने वाला था उसके पास वो गए और उस दवाई बनाने वाले ने जो वो बनाता था उससे दुगनी दुगनी रेट नहीं बल्कि दस गुनी रेट से मांगा। तो ये तो बहुत मुश्किल था। तो हिंज ने किसी तरह इधर उधर से वो जिसे भी जानता था वहाँ से उधारी लिया, वो तब भी वो पैसा नहीं जुटा पाया। उसने जो दवाई बनाने वाले व्यक्ति थे उनसे रिक्वेस्ट की, निवेदन की कि आप मुझे कम में दे दीजिए, मैं बाद में आपका उधारी चुका दूंगा, मेरी बीवी मरने वाली है, उसकी जान खतरे में है। उसके बावजूद उस दुकानदार ने या दवाई बनाने वाले ने मना कर दिया, जिसके कारण हिंज ने क्या किया, हिंज ने दुकान तोड़ा और उस दवाई को प्राप्त किया। तो आपको इसका जवाब भी देना है, क्या ये सही था या गलत, क्योंकि इन्हीं सब कहानी, ये सब आपका एक छोटा सा उदाहरण है। इसी इन्हीं सब कहानियों से क्या करते थे आपके जो कोहलबर्ग थे वो बच्चों में नैतिकता का विकास करते थे। हम बच्चों को सिखाकर, बोलकर, डांट कर उनमें नैतिकता का विकास नहीं कर सकते। हम बिल्कुल ऐसे ही कहानियों के प्रयोग के माध्यम से बच्चों में नैतिकता का विकास कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल है बच्चों में नैतिक विकास को बढ़ाने के लिए।
जैसा कि मैं बता रही थी कि आपके जो कोहलबर्ग थे वो क्या करते थे, तरह तरह की कहानियां सुनाते थे। तो ये भी एक प्रकार का कहानी है जिसमें हम बच्चों में नैतिकता का विकास करते हैं। ये दूसरी कहानी है, इसके अलावा और भी कहानी है, ये तरह तरह की कहानियां हैं। तो जहां पर कोहलबर्ग का नाम आए, जहां पर नैतिकता की बात आए, आंख बंद करके कोहलबर्ग का आंसर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं कोहलबर्ग के बारे में। अमेरिकन मनोवैज्ञानिक कोहलबर्ग, कोहलबर्ग कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो वो अमेरिका के वैज्ञानिक थे। तो अमेरिकन मनोवैज्ञानिक कोहलबर्ग 1927 से उन्नीस सौ सतासी ने ही क्या किया, उन्नीस सौ अंठावन में इनका जन्म और मृत्यु का समय बता रहा है। तो उन्नीस सौ अंठावन में नैतिक विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत कब दिया? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ अंठावन में। आपसे डेट कभी नहीं पूछता है कि किस वैज्ञानिक ने कब कौन सा सिद्धांत दिया, वो सिर्फ सिद्धांत पूछते हैं कि ये सिद्धांत किसने दिया। तो याद रखिएगा, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, वाइगोत्स्की ने सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत दिया और आपके कोहलबर्ग ने नैतिकता का सिद्धांत दिया। तो इसे आप ध्यान रखिएगा। इन्होंने नैतिकता के विकास को सिद्ध करने के लिए नैतिकता की ग्यारह कहानियां लिखी। कितनी कहानियां लिखी? ग्यारह कहानियां लिखी, जो बच्चों के डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होगा। कौन से डेवलपमेंट के लिए बताइए? बच्चों में जो इथिक्स, जो नैतिकता, उसके डेवलपमेंट के लिए इन्होंने क्या किया, ग्यारह कहानियां लिखी थी। कोहलबर्ग इन्हीं कहानियों को बच्चों को सुनाकर नैतिकता के स्तर को क्या करते थे, मापते थे। वो देखना चाहते थे कि कैसे, कौन सा बच्चा क्या सोच रहा है, उसका क्या रुचि है। अभी जो मैंने कहानी बताया उसके बारे में भी एक बार आप कमेंट करिएगा कि हिंज नामक व्यक्ति ने जो अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए जो इस तरह का कृत्य किया, काम किया, क्या वो सही है या गलत है। इन कहानियों में से सबसे प्रसिद्ध हाइनज हिंज की कहानी है, जो मैंने अभी आपको शॉर्ट में समझाया। एक बार हम और जो भी कहानियां होगी हम देख लेंगे, लेकिन हमारा उद्देश्य कहानी सुनना नहीं, हमारा उद्देश्य ये जानना है कि जो कोहलबर्ग का सिद्धांत है वो कौन सा सिद्धांत है। तो कोहलबर्ग का कौन सा सिद्धांत है? नैतिकता का सिद्धांत है। इन्होंने 20 वर्ष तक बच्चों के साथ इन्होंने 20 वर्ष तक बच्चों के साथ साक्षात्कार कहानी सुनाकर बच्चों से प्रश्न पूछना, निर्णय निकालना, यह नैतिक विकास का सिद्धांत दिया। वो 20 वर्षों तक क्या करते रहे, बच्चों के साथ जुड़े थे। 20 वर्षों तक वो बच्चों से तरह तरह की बातें करते थे, उन्हें कहानियां सुनाते थे, कुछ अनुभव दिलाते थे। इस जरिए वो क्या करते थे, बच्चों में नैतिकता का विकास करते थे और इन्हीं सब के द्वारा ही उन्होंने क्या किया, नैतिकता का सिद्धांत दिया। ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। आप देख सकते हैं किसी भी चीज की खोज ऐसे ही नहीं होती, उसके लिए साल भर की क्या होती है, मेहनत होती है।
इस सिद्धांत में कोहलबर्ग ने नैतिक विकास के सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ मोरल डेवलपमेंट की कुल छह अवस्थाएं बताई है तथा इन अवस्थाओं को तीन स्तरों में बांटा है। यहाँ से सवाल बन सकते हैं, लेकिन देखिए इतना है, आपका Hostel Warden का परीक्षा है तो उसमें ज़्यादा ऐसे डीप सवाल नहीं करेगा, सिंपली आपसे सिर्फ इतना पूछेगा, सिद्धांत का नाम दे देगा और ये सिद्धांत किसने दिया है ये आपसे पूछेगा। तो बस आप सिद्धांत का नाम याद रखिए। और ये जो छह अवस्थाएं हैं ना, ये तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे, देखिएगा नाम से स्पष्ट हो जाएगा। प्री कन्वेंशनल स्टेज या पूर्व पारंपरिक या पूर्व परंपरागत अवस्था, ये क्या है, इनकी पहली स्टेज है। इस पर भी ध्यान मत दीजिए। चलिए ध्यान किस पर देना है आपको, इस पर देना है। देखिए नाम को बस आपको समझना है और उसमें जो आप तीन नियम पढ़ेंगे ना वो किसमें शामिल है ये देखना है। बाकी इतना तो तय है एग्जामिनर इतना डीप में क्वेश्चन नहीं करेगा, तब भी हम रिस्क क्यों लें, इसीलिए हम टॉपिक क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। और ये आपके Hostel Warden के लिए ही नहीं बल्कि आप जितना टेट वगैरह का एग्जाम दे रहे हैं उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस अवस्था में बालक में नैतिकता का अभाव होता है। कौन सी अवस्था में? पहली अवस्था में, पूर्व पारंपरिक अवस्था। याद रखिएगा पूर्व पारंपरिक अवस्था। इसमें क्या होता है, बच्चों में नैतिकता का अभाव होता है, परंतु बालक का नैतिक विकास प्रारंभ हो जाता है। निश्चित सी बात है, बच्चा छोटा सा जरूर रहता है, बच्चा जन्म लेता है, आप देखते हैं जीरो से दो वर्ष तक बच्चों को कोई मतलब नहीं होता। फिर धीरे धीरे जब वो बड़ा होता है, भले वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, लेकिन जब वो आसपास ना मदद की भावना, दूसरों का सम्मान करना, दूसरे की भावनाओं को समझना, ये सब चीजें जब देखता है ना तो बच्चों में इसका असर होने लगता है। भले वो प्रकट नहीं करता पर असर होने लगता है। तो ये क्या है, आपकी पहली अवस्था है, जिसे हम क्या कहते हैं, पूर्व पारंपरिक अवस्था कहते हैं। तथा बालक अपने परिवार के वयस्क सदस्यों से नैतिकता की बातें सीखता है। वह जैसा देखता है वैसा ही सीखता है, अर्थात बाह्य घटना के आधार पर ही वह सही व गलत बताता है। बालक में तर्क एवं चिंतन का आधार बाहरी घटना से भी होता है। मैंने बताया कि बच्चा क्या करता है, अपने इन्वायरमेंट से सीखता है। याद रखिएगा, सवाल ऐसे भी बनते कि बच्चा कहाँ से सीखता है, तो याद रखिएगा बच्चा अपने इन्वायरमेंट, अपने परिवेश, अपने आसपास के वातावरण से ही सीखता है। थोड़ा आवाज़ का इशू हो रहा है, अभी भी थोड़ा गले में दिक्कत है, ठीक नहीं हुआ है, पर आप लोगों का क्लास, अ, इस चक्कर में मिस नहीं कर सकते क्योंकि आपका एग्जाम होने वाला है, तो जरूरी है क्लास। अब ये, ये इमेज क्या दर्शा रहा है, ये उन्हीं बच्चों की बात कर रहा है जो ये क्या है, अभी पहले स्टेज में है, पूर्व पारंपरिक अवस्था।
पूर्व पारंपरिक अवस्था, ये क्या है, पहली अवस्था है, ठीक। इसमें बच्चा क्या होता है, इसमें बच्चों का, बच्चों में नैतिकता नहीं आई रहती, लेकिन ये बच्चा नैतिकता को सीखता है। ये छोटे-छोटे बच्चे हैं। अब पूर्व पारंपरिक अवस्था को भी दो भागों में बांटा गया। पहला कौन सा, आज्ञा एवं दंड की अवस्था, दूसरा अहंकार की अवस्था, ठीक। इतना बस याद रखिएगा, आज्ञा एवं दंड की अवस्था, अहंकार एवं अहंकार की अवस्था। तो हमारा जो पहली अवस्था है क्या, अपने कोहलबर्ग के अनुसार, तो उसमें पूर्व पारंपरिक अवस्था को दो भागों में बांटा गया है। पहला आज्ञा एवं दंड की अवस्था, दूसरा अहंकार की अवस्था। पूर्व पारंपरिक अवस्था क्या होता है? पूर्व पारंपरिक अवस्था ऐसी अवस्था जिसमें बच्चा क्या होता है, जिसमें बच्चों का, बच्चों में नैतिकता का विकास नहीं हुआ रहता है, किंतु वो नैतिकता को सीखता रहता है अपने आसपास के वातावरण से। इसे रटने की जरूरत नहीं है, याद रखिएगा। पहला स्टेज है तो सिंपल सी बात है, उसमें नैतिकता आ ही नहीं सकता, सिर्फ वो आसपास में सीख सकता है। अब आता है इसमें दो प्रकार, एक तो आज्ञा एवं दंड की अवस्था। इसमें बच्चा क्या करता है ना, दंड के डर से करता है। आप देखिएगा समझेंगे। आज्ञा एवं दंड की अवस्था, इस अवस्था में बालक, इस अवस्था में बालक आज्ञा इसलिए मानता है कि उसे कहीं दंड ना मिल जाए। आप इस इमेज के द्वारा देख सकते हैं, बच्चे इसी अवस्था में होते हैं। जब बच्चों को मार या पीट का डर रहता है तो वो क्या करते हैं, आज्ञा को मानते हैं। उनका स्कूल जाने का मन नहीं होता है, लेकिन दंड के वजह से वो स्कूल जाते हैं। उनका होमवर्क करने का मन नहीं होता है, लेकिन पिता क्या कर देते हैं, उन्हें आज्ञा देते हैं, ऑर्डर देते हैं कि होमवर्क टाइम पे हो जाना चाहिए। माँ खास करके इस पे भूमिका निभाती है कि अगर होमवर्क नहीं हुआ तो मैं बहुत मारूंगी, खाना नहीं दूंगी। तो ये क्या है, आज्ञा एवं दंड की अवस्था। इसमें बच्चा क्या करता है, दंड के भय से कार्यों को करता है और आज्ञा से काम को करता है। ये सारे क्या है, एग्जाम्पल है आपका, इमेज है कि ये सब बच्चे क्या कर रहे हैं, आज्ञा एवं दंड के भय से ही अपने कार्यों को करते हैं। अभी के बच्चे लोग, अभी के पेरेंट्स क्या, कौन सा आज्ञा देते हैं, बच्चे दिन भर मोबाइल में लगे रहते हैं तो उन्हें आज्ञा देते हैं कि जाइए आप ग्राउंड में खेलिए। तो ये भय के डर से या दंड के डर से क्या करते हैं, खेलते हैं। अगला है कन्वेंशनल स्टेज, पारंपरिक या परंपरागत अवस्था। अच्छा एक मिनट, यहाँ पर एक चीज मिस हुई है। सबसे पहले आज्ञा एवं दंड की अवस्था, ठीक, अहंकार की अवस्था। दूसरी क्या है आपकी, अहंकार की अवस्था। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, इसमें बच्चा क्या होता है, उसको लगता है कि मैं ही सब हूँ, पूरी दुनिया मेरे लिए बनी है, ये हर चीज मेरा है, मम्मी सिर्फ मेरी है, भाई सिर्फ मेरा है, दोस्त सिर्फ मेरे, मतलब बच्चा क्या होता है, मेच्योर नहीं रहता है। आप इस स्टेज, ये इमेज जो है ये सेकंड अवस्था की बात कर रहा है, बच्चे अपने दुनिया में मग्न रहते हैं। देखिएगा इस उम्र में बच्चों से आप ज़्यादा, अ, वो करेंगे, मतलब हम जब बच्चों से बात करते हैं, उन्हें डांटते हैं, तो बच्चे बहस भी करने लगते हैं। तो बच्चे इस, इस स्टेज में क्या होते हैं, अहंकारी होते हैं, वो किसी की नहीं सुनते हैं।
अब दूसरा स्टेज है आपका कन्वेंशनल स्टेज या पारंपरिक या परंपरागत अवस्था। उसमें पूर्व परंपरागत था, इसमें क्या है आपका पारंपरिक या परंपरागत अवस्था है। इसके बारे में देखते हैं। इस अवस्था में बालक का सर्वाधिक नैतिक विकास होता है। अब बच्चा निश्चित रूप से बड़ा हो गया है, एक उम्र के बाद ना देखिए बच्चों में जो भी चीजें देखने को हमें मिलती है वो नेचुरल वे पे मिलती है। हम जैसा बच्चों को इन्वायरमेंट देंगे बच्चा वैसा ही करता। हाँ, नेचुरल ऐसा होता है, जैसे हमने देखा पूर्व पारंपरिक अवस्था, इसमें बच्चों में क्या होता है, नैतिकता का अभाव होता है। निश्चित रूप से उनका जो ब्रेन रहता है इतना डेवलप ही नहीं हो पाता कि वो चीज़ों को सोच सके, समझ सके, या उनमें सामाजिक तत्वों का अभाव होता है। तो सामाजिक तत्वों का अभाव होगा तो निश्चित रूप से उनमें नैतिकता का अभाव होगा, मतलब बड़ों का सम्मान, सही गलत में फर्क समझना, ये नहीं समझ पाते हैं। फिर बच्चे जब थोड़े बड़े होते हैं, पाँच छः साल के, उनमें क्या रहता है, उनको अपना खिलौना बहुत प्यारा होता है, उनको अपनी चीज़ बहुत प्यारी होती है। उनमें बहुत कम ही बच्चे ऐसे होते हैं जो शेयर करना पसंद करते हैं। बच्चे यहाँ पर अहंकार का मतलब यही है कि बच्चे क्या होते हैं, सेल्फ होते हैं, मतलब सेंटर्ड, खुद में सेंटर्ड होते हैं, उन्हें दूसरों से कोई मतलब नहीं होता। तो ये पहली अवस्था हो गई। दूसरी अवस्था में हमने देखा परंपरागत अवस्था। अब बच्चा बड़ा हो चुका है, अब उसमें नैतिकता का विकास होने लगेगा, अब वो समझने लगेगा कि सही क्या है, गलत क्या है, बड़ों का दिल नहीं दुखाना चाहिए, हमेशा गरीबों की मदद करनी चाहिए। अब बच्चों को जैसा समझाएंगे ना, बच्चा वैसे ही समझने लगेगा। तो दूसरा, दूसरी अवस्था को देखिएगा। इस अवस्था में बालक का सर्वाधिक नैतिक विकास होता है। इस अवस्था में बालक अपने समाज, धर्म, राष्ट्र एवं संस्कृति के आधार पर एवं इनके द्वारा बताए नैतिक मूल्यों के आधार पर नैतिकता का विकास करता है। अब इस अवस्था के भी दो प्रकार हैं। कौन कौन सी? पहला है प्रशंसा की अवस्था या उत्तम लड़का, अच्छा लड़का लड़की अवस्था। इसका अर्थ क्या है कि बच्चा कभी कभी ना, अरे ये ये बहुत अच्छा बच्चा है, कभी कभी अपनी तारीफ सुनने के लिए भी वो काम को करता है, प्रशंसा सुनने के लिए करता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, प्रशंसा की अवस्था कहते हैं। दूसरी जो अवस्था है सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, आप लोगों को रटने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। अगर एग्जामिनर आपसे सवाल कर दिया जहां पर प्रशंसा की अवस्था या सामाजिक व्यवस्था, तो जहां पर पॉजिटिव पॉजिटिव आ रहा है मतलब आपकी दूसरी अवस्था है। क्यों? क्योंकि बच्चे का डेवलपमेंट हो चुका है, अब बच्चा बड़ा हो गया है, अब वो नैतिकता को समझने लगा। अब नैतिकता को समझेगा तभी तो ये पॉजिटिव पॉइंट्स आएंगे। रटना नहीं है, ऐसा आप लोगों को लॉजिक लगा के जाना है। और आपसे निगेटिव आ जाए, आज्ञा एवं दंड की अवस्था और क्या अहंकार की अवस्था, तो बच्चा पहले स्टेज में, क्योंकि वो छोटा है, उसमें नैतिकता का विकास हुआ ही नहीं है। बस इसमें रटने वाली ऐसी कोई चीज ही नहीं है, आप लोगों को घबराना नहीं है, बहुत सिंपल है ये।
अब देखिए बात करते हैं प्रशंसा की अवस्था। इस अवस्था में बालक प्रशंसा पाना चाहता है, सिर्फ तारीफ के लिए वो काम को करता है, ठीक है। ये वो समझने लगता है कि बुराई क्या है, अच्छाई क्या है, तो उस आधार पे वो काम करने लगता है। सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था, बालक समाज द्वारा निर्धारित व्यवस्थाओं तथा नियमों के प्रति सम्मान रखता है, ठीक। ये हो गई आपकी दो अवस्थाएं, किसके अनुसार? कोहलबर्ग के अनुसार। तीसरा है आपका पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज या उत्तर पारंपरिक अवस्था। सबसे पहले हम क्या देख रहे थे? पूर्व पारंपरिक अवस्था, बीच में कुछ नहीं था, फिर आ गया उत्तम, ऐसे याद रखिएगा ट्रिक से, उत्तम पहला, फिर बीच में कुछ नहीं, फिर तीसरा आ गया आपका उत्तर, सॉरी उत्तम बोली मैं, उत्तर, उत्तर बाल्यावस्था। क्लियर? तो ऐसे आप लोगों को देखना है। इस अवस्था में बालक का नैतिक विकास लगभग पूर्ण एवं बालक नैतिकता के लिए आत्मनिर्भर भी बन जाता है। इसके बाद बालक स्वयं नैतिक मूल्यों का निर्धारण भी करने लगता है। सबसे पहली अवस्था में बालकों में नैतिकता का अभाव होता है, दूसरी अवस्था में बालकों में नैतिकता आ जाता है और तीसरी अवस्था में नैतिकता कंप्लीट हो जाती है, मतलब परिपूर्ण हो जाती है। इसमें ऐसा कुछ रटने का है क्या? नहीं है, और ना ही रटना है आप लोगों को। इसकी भी दो अवस्थाएं हैं। अब निश्चित रूप से पहले वो अच्छा लड़का लड़की बनने के लिए काम करता है, समाज को समझने लगता है। अब वो क्या करता है, इतना बड़ा हो चुका है, इतना मेच्योर हो चुका है कि अब समाज के साथ समझौता करने लगता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, सामाजिक समझौते की अवस्था। और दूसरा क्या कहते हैं, विवेक की अवस्था। उसमें विवेक आ जाता है, उसमें क्या आ जाता है, सब्र आ जाता है, इसीलिए हम इस अवस्था को कहते हैं सामाजिक समझौते की अवस्था। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, बालक को कई परिस्थितियों में समाज से समझौता करना पड़ता है। जैसे अगर हम देखें तो कोई 18 साल 17 साल का बच्चा अगर हम उससे कहें कि बेटा अभी पैसा नहीं है, नहीं हो पाएगा, और देखो घर की परिस्थिति ऐसी है, तो समझने लगता है। तो वो क्या करता है, समझौता करना प्रारंभ कर देता है, क्योंकि अब उसमें नैतिकता का पूर्ण विकास हो चुका है। विवेक की अवस्था, इस अवस्था में अपने नैतिक नियमों को प्रोत्साहित करने एवं आत्मनिंदा से बचने की अभिप्रेरणा। अरे अब क्या होता है कि अगर मैं लेट से सो के उठूंगा तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं क्लास नहीं जाऊंगा तो क्लास में मेरा गलत इंप्रेशन जाएगा। तो वो समाज के साथ खुद को क्या करने लगता है, बदलने लगता है, ढालने लगता है। और कुछ नहीं, एक्स्ट्रा देखने की जरूरत नहीं है।
तो आज हमने क्या देखा, कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत देखा। मैं फिर रिपीट करूंगी, उसमें कोहलबर्ग क्या करते हैं, बच्चों में नैतिकता का विकास करने के लिए तरह तरह की कहानियां सुनाते हैं, जिसमें हिंज की कहानी काफ़ी फेमस है। साथ ही उन्होंने ग्यारह कहानियां लिखी थी, ये सब रटने की जरूरत नहीं, बस इतना याद रखिएगा कोहलबर्ग ने नैतिकता का सिद्धांत दिया। फिर कोहलबर्ग का जो सिद्धांत था उसको तीन मुख्य भागों में बांटा गया, पूर्व पारंपरिक अवस्था, फिर पारंपरिक अवस्था और तीसरा उत्तर पारंपरिक अवस्था। पूर्व में बच्चों में कोई विकास नहीं हुआ रहता है, कौन सा विकास नहीं हुआ रहता है, नैतिक विकास नहीं हुआ रहता है। सेकंड में उसमें थोड़ा थोड़ा विकास होना प्रारंभ हो जाता है और थर्ड में कंप्लीटली प्रारंभ हो जा कंप्लीटली विकास हो जाए रहता है। तो ये आज हमने देखा है। आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।